गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो आज हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन भारती भवन यानी लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चन। और ये जो क्वेश्चन है हम लोग का, ये चैप्टर नंबर दो है अम्ल भस्म तथा लवण का। इस चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे उसके पूरे आंसर एक से लेकर तेरह क्वेश्चन का आंसर, और जितना भी मतलब जितना ये हो सके उतना अच्छा से हम इसको समझाने की कोशिश करेंगे। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि गृह निर्मित सूचक से आप क्या समझते हैं, यानी सॉरी गृह निर्मित सूचक आप कैसे बनाएंगे। ठीक, पहला क्वेश्चन क्या करा, गृह निर्मित सूचक आप कैसे बनाएंगे। तो गृह निर्मित सूचक बनाने के लिए हमको क्या क्या चाहिए, वो आवश्यक देखिए। पहले तो सूचक बनाने के लिए आवश्यक सामग्री चाहिए हम लोग को, हल्दी के टुकड़े चाहिए। टुकड़े कहने का मतलब कि देखिए यहाँ पे दिख रहा है इमेज में हल्दी के टुकड़े, यानी ये कच्चा हल्दी लिए हैं तो इस प्रकार से रहेगा, या फिर हल्दी का पाउडर। तो हल्दी का पाउडर लीजिए या फिर हल्दी का टुकड़ा लीजिए। अगर हल्दी का टुकड़ा लेंगे तो क्या होगा कि आपको गर्म पानी करके उससे उबाल के छान लेना होगा, तो उससे क्या हो जाएगा, विलयन प्राप्त हो जाएगा। आगे साबुन का विलयन, यानी साबुन में जल, साबुन को चूर चूर तोड़ कर और साबुन में जल मिला लेंगे तो हो जाएगा साबुन का विलयन। आगे नींबू का रस, या फिर अगर आपके पास नींबू का रस नहीं तो आप सिट्रिक अम्ल या फिर कोई किसी भी प्रकार का अम्ल ले सकते हैं, और चार परखनली। तो ये हो गया, ये नींबू का रस, ये हो गया साबुन, और ये हो गया सिट्रिक अम्ल। ओहो, लक्स, सौंदर्य का राज लक्स। ये कौन कटरीना कैफ इसके प्रचार करती है। लक्स लगाइए और खूबसूरत त्वचा पाइए। अगर ऐसा होता सब लोग लक्स लगा के ही खूबसूरत हो जाए। बताओ इतने बड़े आदमी पांच रुपए वाला साबुन लगा सकते हैं? कभी कभी नहीं, सिर्फ प्रचार करने के लिए बोल देते हैं। तो देखिए अब इसके बनाने का विधि क्या होता है। तो हल्दी के पाउडर में पानी मिलाकर उसका विलयन तैयार किए और इसे दो परखनली में रख लिए तथा साबुन का विलयन और सिट्रिक अम्ल को एक एक परखनली में रखे उसका विलयन। तो पहले तो हम इसको यानी पाउडर को क्या करेंगे, किसी विलयन में जल की सहायता से इसका क्या करेंगे, विलयन बनाएंगे। किसी विलयन में नहीं, हल्दी के पाउडर का जल मिलाकर विलयन बनाएंगे, फिर साबुन का विलयन बनाएंगे, फिर नींबू का रस लेंगे और दो परखनली हम लोग क्या, ध्यान से पहले यहाँ समझिए, एक परखनली हो गया और एक परखनली, दोनों परखनली हम लोग क्या करेंगे, दोनों परखनली में क्या करेंगे, एक में दोनों में हल्दी डालेंगे, दोनों में क्या डालेंगे हल्दी, और एक में रहेगा साबुन का विलयन और दूसरे में रहेगा नींबू का विलयन। ठीक, अब तो इतना रहेगा तो फिर आगे देखिए हम क्या लिखे हैं, आप यहीं पर देख लीजिए ताकि आपको ज्यादा बोलने के साथ समझ में भी आसानी से आ जाए। तो बोला कि अब हल्दी के विलयन वाले एक परखनली में साबुन का विलयन डालें। ठीक, अब जब यहाँ पर एक हल्दी का, देखिए इसको थोड़ा हम परखनली बना लेते हैं।
यहाँ से बन गया मेरा दो परखनली। अब इसमें देखिए दोनों में क्या था, हल्दी था। हल्दी कैसा होता है, पीला होता है। तो कलर हम चेंज कर लेते हैं, पीला हो गया। देखिए दोनों परखनली में क्या है कि पीला रंग का हल्दी है यानी विलयन है। तो एक में हम पहले डालेंगे साबुन का विलयन। जब हम लोग साबुन का विलयन इसमें डालें तो हमें पता चला कि इसका रंग हरा भूरे रंग का हो गया, यानी लाल भूरे रंग का हो गया। इसका कलर कैसा हो गया, लाल भूरे रंग का हो गया। तो लाल भूरे रंग का हो गया तो मतलब इसकी कौन सी प्रकृति दर्शा रही है, तो क्षारीय प्रकृति। लेकिन जब अम्ल को हम लोग मिलाए तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं इसको। पहला क्वेश्चन नंबर का आंसर बोर्ड साफ कर देते हैं, आप आसानी से नोट कर लीजिए। ठीक है, आप नोट कर लिए हैं तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। दूसरा क्या करा, प्राकृतिक सूचक क्या होते हैं और इनसे आप क्या समझते हैं। तो प्राकृतिक सूचक क्या होते हैं और इनसे अम्ल भस्म की पहचान कैसे होती है। तो हम लोग जानते हैं कि सूचक दो प्रकार के होंगे, या तो वो कृत्रिम होंगे या फिर प्राकृतिक होंगे। कृत्रिम मतलब जिसे मानव ने बनाया है और प्राकृतिक मतलब जिसका उपयोग मानव ने प्राकृतिक रूप से प्राप्त किया है। तो देखिए क्या होता है, तो वे सूचक जो पेड़ पौधे से प्राप्त होते हैं क्या कहलाते हैं, प्राकृतिक सूचक कहलाते हैं। वे सूचक कहाँ से प्राप्त होते हैं, पेड़ पौधे से, उन्हें हम लोग क्या सोचा प्राकृतिक सूचक। जैसे लिटमस, अब लिटमस हम लोग जानते हैं थैलोफाइटा वर्ग यानी प्रजाति का कोई पेड़ है, उसके छाल यानी लाइकेन के छाल से हम लोग क्या प्राप्त करते हैं, लिटमस को प्राप्त करते हैं। तो ये क्या है, प्राकृतिक है। तो लिटमस क्या करता है, अगर नीला लिटमस है तो, तो उसको लाल कर देता है अम्ल, और अगर लाल है तो उसको नीला कर देता है। फिर हल्दी भी नेचुरल है, प्राकृतिक है, तो अम्ल में इसका प्रभाव पीला ही रहता है, लेकिन जब ये क्षारक प्रभाव आता है तो लाल भूरा। आप जब कभी कभी देखोगे कि कपड़े पे कोई खाना खाना हो तो कोई वस्तु मतलब कोई खाना गिर गया, अब वो खाने पर हम जब लोग साबुन से रंगते हैं तो मतलब साबुन से साफ करते हैं उसका रंग चेंज हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, तो क्षारीय प्रकृति के कारण। खाना हो गया अम्लीय, खाना खाना पर जब हम लोग साबुन लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, वो क्षारीय प्रकृति को दर्शाएगा। लाल पत्ता का गोभी अम्ल के प्रभाव में लाल हो जाएगा और बैंगनी के प्रभाव क्षार के प्रभाव में बैंगनी हो जाएगा। तो हल्दी के प्राकृतिक सूचक यह जब अम्ल के संपर्क में आता है तो इसका रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक। और जब यह भस्म के संपर्क में आता है तो इसका रंग में लाल भूरा हो जाता है। इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि यह अम्ल है और यह भस्म है। जैसे देखिए यहाँ पे जब ये अम्ल के संपर्क में आया तो पीला ही रहेगा, लेकिन जब ये भस्म के संपर्क में आएगा तो ये लाल भूरा हो जाएगा, जिससे हम लोग कह सकते हैं ना कि ये जो कोई विलयन है ये अम्ल है, कोई विलयन भस्म है। हम इसका उपयोग करते हैं क्यों, पहले समझ। मान के चलिए आप किसी के होटल में गए या फिर कहीं पर गए, आपको कोई या फिर किसी नए गेस्ट रूम में गए, तो अगर आपके पास कोई डब्बा कोई दे गया या फिर मौजूद है, तो आपको पता करना है कि हमारे लिए खराब है या फिर फायदेमंद है। तो अम्लीय और क्षारीय प्रकृति तो आप चेक करके खाइएगा ना। अगर ज़्यादा अम्लीय रहेगा, शीशी पर कुछ लेवल नहीं रहेगा, तो फिर आप उसका उपयोग कर लेंगे सब्जी या फिर किसी वस्तु, तो आप क्या होगा, आपका तबीयत खराब हो सकती है। तो इसलिए आपको नॉलेज होनी चाहिए कि हम लोग किस प्रकार अम्ल और भस्म की पहचान कर सकते हैं। तो यही आपको ये बुक सिखाने की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question number three क्या कहता है, अम्ल भस्म तथा लवण क्या है, और प्रत्येक के एक एक उदाहरण दे। तो हम लोग पढ़ चुके हैं, आप अपने अनुसार अम्ल भस्म तथा लवण का परिभाषा लिख सकते हैं या फिर यहाँ पे लिखा है वो भी लिख सकते हैं। तो अम्ल यानी एसिड, अम्ल वह पदार्थ है जो जल में घुल कर क्या देता है, हाइड्रोजन आयन देता है, यानी H प्लस आयन प्रदान करता है। जल में घुल कर क्या प्रदान करता है, H प्लस आयन प्रदान करता है। ऐसा किसने कहा था, तो आर्हेनियस ने कहा था। ऐसा किसने कहा था और किसने बताया था, आर्हेनियस ने बताया था। जैसे हो गया एच सी एल एक अम्ल है, एच एन ओ थ्री एक अम्ल है। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, ये अम्ल नीला लिटमस पत्र को लाल कर, देखिए यहाँ पे ये अम्ल है, ये अम्लीय विलयन है, ये जो पत्र है कैसा है ऊपर, आप उल्टा नहीं समझ लीजिएगा, यहाँ पर ये नीला है क्योंकि जल से ऊपर है ना तो नीला ही होगा ना। अब जल के अंदर क्या तो इसका रंग परिवर्तन हो गया है, तो नीला पत्र को ये क्या कर देता है, लाल कर देता है। अम्ल नीला पत्र को लाल, नीला लिटमस पत्र को क्या, एक ट्रिक है अनीला, ट्रिक क्या है अनीला, यानी अ से हो गया अम्ल, नी से हो गया नीला, अला से हो गया लाल। अब आप ही सोचिए किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति है, किसी व्यक्ति पर हम लोग कोई अम्ल डाल देंगे तो उसका शरीर क्या हो जाएगा, लाल बबूला हो जाएगा ना, तो नीला से क्या हो जाएगा, लाल पीला हो जाएगा। आगे देखिए भस्म, भस्म वह पदार्थ है जो जल में घुल कर क्या देता है, हाइड्रोक्साइड आयन यानी ओ एच माइनस आयन प्रदान करता है। ये क्या आयन प्रदान करता है, ओ एच माइनस आयन प्रदान करता है। ठीक, जैसे हो गया N A H, Q H, भस्म स्वाद में क्या होते हैं, कड़वे होते हैं। भस्म लाल पदार्थ को नीला कर देते हैं। अगर भस्म का स्वाद आपको टेस्ट करना है तो साबुन खा के देखिएगा एक दिन, तो आपको टेस्ट पता वहाँ पे चल जाएगा। ठीक, ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए फटाक से। बढ़ते हैं आगे। आगे question number three four three का हो गया। अच्छा यहाँ पे देख लीजिए ये कि जब ये क्षार के संपर्क में आएगा विलयन लाल लिटमस पर, देखिए पत्र कैसा है लाल, और इसके संपर्क में आए तो कैसा हो गया, ये नीला हो गया। तो यहाँ पे भस्म क्या कर रहा है, लाल लिटमस पत्र को नीला कर रहा है, लाल लिटमस पत्र को नीला कर रहा है। ठीक, आगे है लवण। तो लवण वैसे आने की को कहा जाता है जो अम्ल और भस्म की अभिक्रिया के फलस्वरूप बनते। जैसे अम्ल और भस्म की अभिक्रिया करवाएंगे तो हम लोग क्या प्राप्त होगा, लवण और जल। जैसे हो गया N A C L, K C L. थोड़ा हम स्पीड में चलेंगे नहीं तो ज्यादा लंबा वीडियो हो जाता है, नोट करते जाइएगा आप।
क्वेश्चन नंबर फोर, लवण किसे कहते हैं? ठीक, और क्वेश्चन पूछा कि लवण किसे कहते हैं तथा दो अम्लीय तथा दो समान लवणों के नाम लिखे। तो लवण वैसे आयनिक यौगिक को कहा जाता है जो अम्ल और भस्म की अभिक्रिया के फलस्वरूप बनते हैं। जैसे अम्ल और भस्म की अभिक्रिया क्या प्राप्त हो गया यहाँ पे? लवण और जल। उदाहरण हो गया NaCl, KCl। सामान्य लवण, सामान्य लवण किसे कहते हैं? या तो अम्ल जो होगा प्रबल होगा या फिर भस्म जो होगा प्रबल होगा। दोनों प्रबल होगा तो फिर सामान्य मिलेगा, या फिर दोनों दुर्बल होगा। तो प्रबल अम्ल की अभिक्रिया प्रबल भस्म से करवाते हैं ना, तो उसके फलस्वरूप क्या मिलता है हम लोग को? सामान्य लवण मिलता है। जैसे हो गया H C L N O H की अभिक्रिया करवाएंगे तो यहाँ पे एन ए सी एल और एच टू ओ मिला, तो यहाँ पे एन ए सी एल क्या है? सामान्य लवण है। आगे है अम्लीय लवण, चलिए नोट कर लिए होंगे। आगे है अम्लीय लवण, तो अम्लीय लवण क्या कर रहा कि प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल की अभिक्रिया के फलस्वरूप अम्लीय लवण जब अम्लीय लवण प्राप्त होता है। आप बताइए कि दो पहलवान है, एक मजबूत है कमजोर, तो मजबूते वाला ना कमजोर को पटकेगा, तो नाम किसका होगा? मजबूत का। तो इसी प्रकार यहाँ पे अम्ल क्या है? मजबूत है, और भस्म क्या है? कमजोर है। तो यहाँ पे कौन जीतेगा? अम्ल जीतेगा। तो यहीं पर जो अम्ल हम लोग को प्राप्त होगा क्या होगा? अम्लीय लवण प्राप्त होगा। जैसे एच सी एल प्रबल अम्ल है और दुर्बल भस्म M G O H two हो गया, ये प्रबल अम्ल और ये दुर्बल भस्म, अभिक्रिया होगा तो प्रबल लवण अम्लीय गुण के लवण होगा, यानी M G C L two plus H two O. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं। Question number five, question number five में क्या कर रहा है कि उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है। तो ये तो बहुत अच्छे से आपको पता होगा, उदाहरण देकर समझाइए। तो अम्ल तथा भस्म की अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण तथा जल बनते हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? उदासीनीकरण अभिक्रिया। अम्ल तथा भस्म अभिक्रिया के फलस्वरूप जो हमें प्राप्त होता है वो क्या प्राप्त होता है? तो लवण और जल प्राप्त होता है। जैसे देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे लिख दिए, अम्ल भस्म की अभिक्रिया से क्या मिला? लवण और जल मिल रहा है, लवण और जल मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए एच सी एल क्या हो गया? अम्ल हो गया, एन एच क्या हो गया? भस्म यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये हो गया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो जब दोनों की अभिक्रिया करवा तो सोडियम क्लोराइड यानी जो प्राप्त हो रहा है ये लवण और साथ में जल। इसको आप लैंग्वेज में लिख सकते हैं कि जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया करवाई जाती है तो प्रतिफल के रूप में सोडियम क्लोराइड तथा जल प्राप्त होता है, जिसे उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है कि अम्लों की शक्ति के बारे में आप क्या जानते हैं? ठीक, किन किन तरीकों से अम्लों की शक्ति की तुलना की जा सकती है? तो देखिए अम्लों की जो शक्ति होती है ना किसी भी पर एच प्लस आयनों की सांद्रता से है, यानी कोई भी अम्ल है तो उसमें कितना प्रतिशत H प्लस आयन है और कितना मात्रा में H प्लस आयन वो, वो मुक्त करता है, तो वही इससे पता चल सकता है कि अम्ल कितना ज्यादा शक्तिशाली है, या फिर हाइड्रोजन आयनों की मात्रा उसकी अम्लता का शक्ति का पता करता है। जैसे कोई अम्ल कितना प्रबल या कितना दुर्बल है उसके पीएच मान से पता करता है। अगर पीएच मान एक या जीरो या दो होगा तो ज्यादा अम्लीय होगा, वही पाँच होगा तो कम अम्लीय होगा। तो प्रबल अम्ल और दुर्बल में तुलना करने पर बड़ा में बड़ा का और बड़ा लॉगरिथम स्थिरांक होता है। यानी जैसे माइनस लॉग वाला बताया था ना, माइनस लॉग और माइनस लॉग पीछे वाला वीडियो में भी बताए हैं, class में भी आप पढ़े होंगे। Minus log H plus ion जो होता है ना, तो जिसका प्रबल होगा और तुलना करेंगे बड़ा, तो जिसका बड़ा होगा ना वही क्या हो जाएगा, लॉगरिथम स्थिरांक भी बड़ा होता है। यानी अगर दस के पावर माइनस पाँच है, दस के माइनस तीन है तो माइनस पाँच वाला बड़ा हो जाएगा। ठीक है, नोट कर लीजिएगा ये सब। कोई अम्ल जितना मजबूत होगा उतना ही आसानी से एक प्रोटॉन खो देगा, यानी जितना ज्यादा मजबूत होगा ना उतना ही आसानी से क्या कर देगा कि प्रोटॉन को वो मुक्त कर देगा, यानी अपने कण को वो मुक्त कर देगा। ठीक है, आगे बढ़ते question number seven. Question number seven का क्या कर रहा, अम्ल तथा क्षार, यहाँ पे क्या कर रहा है, अम्ल तथा क्षार आर्हेनियस सिद्धांत की व्याख्या करें। तो आप आसानी से खुद से भी क्वेश्चन बना सकते थे। तो हम देख लेते हैं, अम्ल एवं क्षार के आर्हेनियस सिद्धांत अम्ल एवं पदार्थ है, अम्ल अम्ल वे पदार्थ है जो जलीय विलयन में hydrogen ion H plus ion वो प्रदान करते हैं। क्या करते हैं वो, H प्लस आयन प्रदान करते हैं। कौन, तो जलीय विलयन में। ऐसा किसने कहा था, तो आर्हेनियस ने कहा था। जैसे एच सी एल, अब जैसे हम लोग इसको मिलाएंगे, यहाँ पे आप इतना लिख लीजिएगा एच टू ओ, यानी ये तीर के ऊपर लिख लीजिएगा। तो जलीय विलयन हम लोग आते तो अपघटित तो क्या होगा, हाइड्रोजन एच प्लस आयन मुक्त हो जाता है और क्लोरीन अलग हो जाता है। यहाँ पे कौन सी आयन प्राप्त हो रही है, तो एच प्लस आयन प्राप्त हो रही है। उदाहरण H C L, H two S O four, ये सब क्या है, अम्ल के उदाहरण है। और क्षार के बारे में क्या बताया था आर्हेनियस ने, तो क्षार वे पदार्थ जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन यानी ओ एच माइनस आयन देते हैं। उदाहरण सोडियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड आदि हो गया। सोडियम का हो जाएगा एन ए ओ एच हाइड्रोक्साइड का, अमोनियम का हो जाएगा N H four O H. सात से कम पीएच वाले मान, पीएच मान वाले विलयन को क्या कहते हैं, अम्लीय। जिसका मान सात से कम होगा अम्लीय, सात होगा तो उदासीन, और सात से अधिक होगा तो भास्मिक हो जाएगा। तो ये भी क्वेश्चन मेरा हो गया क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन आठ बोला है कि इनकी पुष्टि करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ में क्या बोला है कि इनकी पुष्टि करें। तो पहला N H four C L का जलीय विलयन अम्लीय होता है क्यों? तो हम जानते हैं कि प्रबल अम्ल या तथा दुर्बल अम्ल से बने लवण का जलीय विलयन क्या होता है? अम्लीय होता है। तो N H four C L इसी का उदाहरण है। तो यही कारण है कि इनका जो जलीय विलयन होता है क्या होता है? अम्लीय होता है। आगे C H three C O H का विलयन क्षारीय होता है क्यों? तो C H three C O H का विलयन क्षारीय होता है क्योंकि यह दुर्बल अम्ल तथा प्रबल भस्म। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी का है, उसी क्वेश्चन नंबर का तीसरा पार्ट है, यानी तीसरा क्वेश्चन है कि N H two S O four का विलयन उदासीन क्यों होता है? तो N H two S O four का विलयन उदासीन होता है क्योंकि प्रबल अम्ल तथा प्रबल भस्म से बने लवण का विलयन जो होता है क्या होता है? उदासीन होता है। तो ये क्वेश्चन भी मेरा क्लियर। क्वेश्चन नंबर नाइन बोल रहा है कि दैनिक जीवन में पीएच का महत्व बताएँ। तो दैनिक जीवन में बहुत सारा पीएच का महत्व है। अगर पीएच मान कम या ज्यादा हो जाता है तो फिर हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो इस स्थिति में हम लोग पीएच को बैलेंस करने के लिए बहुत सारा उपाय का उपयोग करते हैं। तो देखिए पहला क्या कह रहा है कि हमारे शरीर में जैव रासायनिक क्रियाओं की पीएच प्राय सात जीरो दशमलव से सात दशमलव आठ के बीच, यानी हमारे शरीर का जो पीएच होता है ना वो कितना होता है? सात दशमलव जीरो से सात दशमलव आठ के बीच होती है। इसमें परिवर्तन हमारे शरीर पर घातक प्रभाव डालता है। पेट की अम्लता व गैस की समस्या को दूर करने के लिए क्षारीय प्रकृति वाले मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का प्रयोग किया जाता है। देखिए, आप कभी कभी ज्यादा खाना खा लेते हैं या फिर कभी कभी आप अपच खाना खाते हैं तो जल्दी पचता नहीं है। तो इस स्थिति में होता क्या है कि हाइड्रोक्लोरिक हमारे शरीर से स्रावित होता है, तो अधिक मात्रा में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निकले तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अम्ल की प्रभाव ज्यादा हो जाएगा। तो अम्ल की प्रभाव ज्यादा हो जाएगा तो हमारे पेट में क्या होगा, गैस की प्रॉब्लम हो जाएगा। तो गैस की प्रॉब्लम को कम करने के लिए हम लोग किसका उपयोग करेंगे, तो भस्म का उपयोग करेंगे, जिसका जैसे हो गया magnesium, milk of magnesia M G O H two, ये बहुत सारा जिसे हम लोग एंटासिड के रूप में भी जानते हैं। ठीक है, दूसरा देखिए, अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान पाँच दशमलव छह से कम होता है। इस जल के फलस्वरूप नदियों का पीएच मान भी कम हो जाता है, जो कि जलीय जीवों पर हानिकारक प्रभाव डालता है। इससे बचने के लिए चूना मिलाते हैं। ये वाला पॉइंट हम पीछे वाला वीडियो में बहुत अच्छा से देखे थे, अगर आप नहीं देखे तो आप देख सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। आगे दांत का इनामिल, दांत का यानी जो हम लोग का दांत का आगे वाला भाग होता है इनामिल, कैल्शियम सल्फेट का बना होता है। दांतों की सफाई नहीं करने पर बैक्टीरिया के सड़ने से अम्लों की उत्पत्ति होती है, जिनसे मुंह का लार पीएच पाँच दशमलव पाँच से कम चला जाता है। अब जब ही पाँच से पाँच दशमलव कम जाएगा दांत सड़ना शुरू हो जाएगा। तो इस स्थिति में हम लोग क्या करता है कि इना इनेमल को नुकसान पहुंचता पहुंचाता है। तो इसके उपाय हेतु टूथ पेस्ट जो हम लोग उपयोग करते हैं वो क्या होता है, क्षारीय प्रकृति के होते हैं। कैसे होता है वो? क्षारीय प्रकृति का होता है, जो कि अम्लीय प्रभाव को वो कम कर देता है, इसलिए हम लोग टूथ पेस्ट का उपयोग करते हैं। आगे मधुमक्खी के डंक में मेथनोइक अम्ल होता है, इसके डंक से होने वाले जलन को शांत करने के लिए क्षारीय प्रकृति के बेकिंग सोडा का उपयोग करते हैं। जब यहाँ पे अगर मधुमक्खी काट लेता है तो अगर हम वहाँ पर बेकिंग सोडा का उपयोग करेंगे ना, तो क्या होगा कि ये मेथनोइक अम्ल के प्रभाव को वो कम कर देगा। आसानी से समझ में आ रहा होगा, इसमें कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ सब नहीं है, बस आप पढ़ के नोट कर लीजिएगा तो भी आपको समझ में आ जाता होगा। तो आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर टेन क्या करा है, अम्ल के पांच गुण लिखे। तो अम्ल के बहुत सारे गुण होते हैं, आप उनमें से पांच गुण कहीं से भी नोट करके लिख सकते हैं। पहला, ये स्वाद में क्या होते हैं, खट्टे होते हैं। स्वाद में कैसे होते हैं, खट्टे। जैसे आप नींबू, आम, कच्चे आम, तो एक जब आप ये सब जब खाते होंगे तो आपको कैसा स्वाद आता होगा, खट्टा स्वाद आता है ना। अगर नहीं खट्टा स्वाद है, कल नींबू खा के देखिए तो क्या है कि वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि क्योंकि नींबू में सिट्रिक अम्ल पाया तो क्या होगा, खट्टा होगा। ये नीले लिटमस पर तो क्या कर देता है, लाल, अनीला और से अम्ल, नी से नीला, ला से लाल। अम्ल केवल जल की में उपस्थित अम्लीय गुण दर्शाते हैं, यानी जब तक इसका हम जलीय विलयन नहीं बनाएंगे तब तक इसका हम लोग नहीं बता सकते कि अम्ल है या फिर भस्म है। इनका जलीय विलयन विद्युत का क्या करता है, चालन करता है। जैसे देखिए यहाँ पे दो किल है, एक किल ये हो गया, ठीक, और एक किल ये हो गया, किसका बना हुआ है, धातु का। अब इसके बीच में जो हम लोग रखे हैं ना, क्या रखे हैं कि अम्ल, तनु अम्ल, तनु अम्ल का विलयन है। तो देखें कि जब हम लोग इससे धारा प्रवाहित किए तो दोनों तार तो आपस में नहीं जुड़ा है, लेकिन फिर भी इससे धारा क्या हो रहा है कि प्रवाहित हो रहा है। तो इससे पता चलता है कि जो अम्ल का विलयन होता है उससे धारा प्रवाह होती है। ठीक, पांचवा क्या कर रहा है, पांचवा आप नोट करते जाइएगा, कितना बार हम बोल देते हैं बीच में, गुस्सा नहीं हो जाइएगा कभी। देखिए पांचवा, अम्ल की अभिक्रिया धातु से करवाने पर हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। यहाँ पर आप इमेज पढ़ लिए होंगे आसानी से, पीछे वाले class में देखे होंगे। आप इसको ड्रॉ भी कर सकते हैं, ज्यादा हार्ड तो है नहीं। देखिए तन्य सल्फ्यूरिक अम्ल है और हाइड्रोजन गैस के बुलबुले यहाँ से निकलते हैं, इसको हम लोग चेक करने के लिए यहाँ पे बर्तन के अनुसार चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भस्मों के पांच गुणों का उल्लेख करें। अब अम्ल था, अब ये भस्म हो गया, तो भस्म स्वाद में क्या होते हैं, कड़वे होता है साबुन। भस्म लाल हो तो क्या कर देते हैं, नीला कर देता है। ये जलीय विलयन में ओ एच आयन माइनस प्रदान करते हैं। भस्म अम्ल के साथ अभिक्रिया कर क्या बनाते हैं, लवण और जल का निर्माण करते हैं। भस्म का जलीय विलयन क्या होता है, साबुन की तरह होता है। हो गया पांच गुण। अगर आप कहीं और से एक्स्ट्रा लिखे हैं तो आप वही रहने दीजिएगा, इसको चेंज नहीं करिएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर अब कौन सा? बारह। बारह बोला कि ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र लिखे। ब्लीचिंग पाउडर को किस प्रकार बनाया जाता है? कागज़ बनाने के फैक्ट्री में ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किस कार्य के लिए होता है? तो इसके रासायनिक सूत्र क्या होता है? C A O C L two C A O C L C L बोलिए या फिर C A O C L two बोलिए, बतवा is the same. बनाने की विधि क्या है? तो शुष्क बुझे हुए चूना यानी सी ए सी ओ थ्री यानी चूना कैसा होना चाहिए? शुष्क को हम लोग क्या करते हैं? चालीस डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं। गर्म करके उसके ऊपर क्लोरीन गैस क्लोरीन गैस आती है तो क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर क्या हम लोग को प्राप्त होता है? विरंजन चूर्ण प्राप्त होता है। आगे है कि उद्योगों में अक्सर अपने उपकरणों और स्थानों को साफ करने के लिए मजबूत कीटनाशक एजेंटों की आवश्यकता होती है। यहाँ हमने और कुछ प्रमुख औद्योगिक उपकरणों पर चर्चा की है। इसको आप भूल जाइएगा, थोड़ा गलत ये टाइप हो गया कहीं से। कागज बनाने में फैक्ट्रियों की ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग कागज को विरंजित करने में किया जाता है। कागज बनाने वाले फैक्ट्री में ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग क्या होता है? विरंजित। विरंजित करने का मतलब कि उसको व्हाइट कर देता है। अगर किसी प्रकार का रंग होगा ना, तो जब उसमें हम लोग सी ए ओ सी एल मिलाएंगे तो तो वो क्या करेगा, वो पूरे तरह से उसको विरंजित करने व्हाइट कर देगा। तो वहां पे हम लोग फैक्ट्री में इसका उपयोग किया जाता है। आगे है लास्ट क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, विरंजन चूर्ण का रासायनिक नाम तथा सूत्र लिखिए। तो रासायनिक सूत्र हो गया C A O C L two या फिर C A O C L two, रासायनिक नाम हो जाएगा calcium oxychloride, calcium oxychloride, calcium oxychloride. हवा में खुला छोड़ने पर विरंजन चूर्ण पर क्रिया दर्शाने के लिए रासायनिक समीकरण लिखें। तो C A O C L C L plus C L two C A C O three plus H two O. यहाँ पर सॉरी इसको सही कर लीजिएगा, सी ओ टू होगा carbon dioxide, C O two होगा कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए क्या होता है, जब हम लोग विरंजन चूर्ण के रास्ते पर छिड़काव करते हैं ना, तो हवा से क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वो सोख लेता है, यानी उसको ग्रहण कर लेता है। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस से ग्रहण करता तो अभिक्रिया करेगा। अब जब जब दोनों अभिक्रिया करता है तो यहाँ पे हम लोग को चूना मिलता है, यानी सी ओ सी ओ थ्री चूना, और यहाँ पे एच टू ओ गैस मिलती है, और साथ में एक गैस मिलती है क्लोरीन। कौन सी गैस उत्पन्न होती है? क्लोरीन गैस उत्पन्न होती है। अब यही क्लोरीन गैस जो होता है ना, कीटाणुनाशक होता है, यानी छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को वो मार देते हैं। तो इसलिए इसका उपयोग हम लोग खुला छोड़ने पर करते हैं, तो वहां से आसपास के कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। तीसरा, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल विरंजन चूर्ण पर क्रिया दर्शाने के लिए रासायनिक समीकरण। तो C A O C L two two S C L जब अभिक्रिया करवाएंगे तो चूना पत्थर, जल और क्लोरीन गैस यहाँ पे हम लोग को प्राप्त होगा। तो आज का क्वेश्चन थोड़ा हम स्पीड में किए हैं, आप वीडियो रोक के आप देख सकते हैं, समझ में आपको आसानी से आ गया होगा।
ठीक है, तो मिलते हैं अब अगले class में। जय हिंद।